नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWS Bharat और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव और वक्त हो गया है खास रिपोर्ट का। हरियाणा में बीजेपी ने खेला किया तो जम्मू-कश्मीर में कांग्रेस की बल्ले बल्ले हुई है। जिस राज्य का बीजेपी ने कायाकल्प किया, आतंक को मिटाया, नया जम्मू-कश्मीर बनाया, वहीं उसकी सियासी हालत पतली हो गई है। कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस भले वहां सरकार बनाएगी, लेकिन एक बड़ा रोड़ा उनके रास्ते में फिर भी आएगा। कुल मिलाकर जम्मू-कश्मीर का बिगबॉस तो कोई और ही होगा जो सरकार को अपने इशारों पर नचाएगा। वो कौन होगा, चलिए बताते हैं। साल 2019 में जम्मू-कश्मीर की अंतिम राज्य सरकार को भंग कर दिया गया, जिसके साथ ही राज्य का विशेष दर्जा जो कि आर्टिकल 370 था उसे समाप्त कर दिया गया, जिसके बाद जम्मू-कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू-कश्मीर और लद्दाख में विभाजित किया गया। अब जब नए चुनाव संपन्न हो चुके हैं तो नई सरकार का गठन होगा। भले 370 हटाने वाली बीजेपी जम्मू-कश्मीर में मात खाई हो और राहुल गांधी की बल्ले बल्ले हो गई हो, लेकिन ये स्पष्ट है कि नई सरकार के पास अधिकारों की कमी होगी और असली शक्तियां उपराज्यपाल के हाथों में रहेंगी। नए जम्मू-कश्मीर में पुनर्गठन अधिनियम के तहत उपराज्यपाल के पास महत्वपूर्ण शक्तियां होंगी, जैसे कि कानून व्यवस्था, सार्वजनिक सुरक्षा और पुलिस कार्यों में उनका निर्णय अंतिम होगा। उपराज्यपाल ही दैनिक शासन को प्रभावित करने में सक्षम रहेगा। विधानसभा की शक्तियों में कटौती के कारण नई सरकार की कार्यकारी शक्तियां सीमित होंगी। इस कारण जम्मू और कश्मीर में उपराज्यपाल ही सर्वशक्तिमान होगा। विधानसभा के सदस्यों को वित्तीय कानूनों के लिए उपराज्यपाल की पूर्व अनुमति लेनी होगी, यानी कि बड़े निर्णय जैसे कि कराधान या नीतिगत बदलावों से संबंधित मुद्दों पर उपराज्यपाल की मंजूरी जरूरी होगी। इसके अलावा सीनियर अधिकारियों की नियुक्ति और तबादलों में भी उपराज्यपाल का हस्तक्षेप होगा, जिससे प्रशासन पर उनका नियंत्रण बढ़ेगा। जुलाई 2022 में केंद्र सरकार ने उपराज्यपाल के अधिकारों का दायरा और बढ़ाया है, जिससे उन्हें प्रशासनिक मामलों में भी ज्यादा शक्तियां मिल गई हैं। यानी कि कुल मिलाकर देखा जाए तो नई सरकार वो कोई काम नहीं कर पाएगी जो वो वाकई करना चाहेगी या फिर उसमें रोड़ आएगा। जम्मू-कश्मीर का केंद्र शासित प्रदेश बनना और नई व्यवस्था के तहत उपराज्यपाल का दखल देना लोगों में नई सरकार के प्रभाव को लेकर संदेह पैदा कर रहा है। उपराज्यपाल के पास विधेयकों को लटकाने की भी शक्ति होगी जो कानून में अड़चन डाल सकती है। इस तरीके से जम्मू-कश्मीर का भविष्य में राजनीतिक ढांचे के भीतर एक चुनौतीपूर्ण राह पर आगे बढ़ने का ये पूरा संदेश दे रहा है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.